इसे परिफ्र के लाइट में आपकर सुवागत य Boulder आज मैं आपसे बहुत इंपोर्टेंट टोपिक शेयर करूं जो या थ्रो के बाद में जो कभी स्ट्रेचिंग निकरते तो वार्म अप स्ट्रेचिंग और डाइट और रिलेक्स यह चार चीजी ऐसी हैं जो एक जिंदिकी में सब्सक्राद इंपोर्टन्स अपनी पर्फॉमेंस बढ़ाने के लिए अपनी स्ट्रेंद बढ़ाने के लिए और देवाइडे हमारी जो थ्रो है जो भी हम परकाउट कर रहे हैं उसके लिए चार चीजें बड़ी माहिने रखती है तो इसमें क्या है कि पहले जैसे हम ग्रांड में जाते हैं सबसे पहले हमें वार्मुफ करना हुआ है वार्मुफ बढ़ा अच्छा होना थी है ताकि हम जो हखें। इसी करेंगा है अब करेंगिए भी चाहिए नभाट हर सेफ में परतों हमते हैं करें। होस्य करें लिए करने क्लिएं उसके बनारिक वार्मुफ का थे सग्ष भाण। व्रिप हुए और मसल्स इस पें और जो है आप जो है जो आपकी तो है आपका जो भी जो आपके जो और उसकेश्च करते हैं उसके वाद स्ट्रेश निकरते हैं उनकी फ्रोमेंट न नहीं हो पाता है यह बहुत ज्यादा रोल लगती हैं अपनी थेंड प्रोर बढ़ाने में करते हैं इसे ही इक चीज होती है लेट जाते हैं वह रखाउट करते हैं बहुत सारो लगते हैं और एक्स्रा अगर आपकी डाइट में प्रोटीन प्रिट्चूर मातरा में नहीं है या और बहुत सारी चीजे हैं जैसे मालों आप कार्बो हाइड्रेट्स पूरा तरीकर से नहीं लेते हैं आप डाइट हल्गी रखते हैं तो आपको बरकाउट करना उसी अपनी डाइट के अगोर्डिंग करना होता है अगर आप इसे फाल्ट है अगर बरकाउट करदें तो आपको नुकसान होगा उसमें आपको इंज़री के चांज ही बनेंगे आपको कमज़री मेंसुच करेंगे आपका जो गेम है वह इंप्रूब नहीं हो इसलिए वार्मप का प्रश्चिंग का बैसे ही डाइट का बश्चिंग का और वारम फो गया ऐसे ही जो अगली चीज आती है वह आती है रिलाक्स बहुत से बच्चे क्या करते हैं कि गेम के गराउंड में प्रेक्टिस की या जिम में वरक आओट खराए जो भी अपना जो भी चीज करी परकाउट भी उसके बात के करते हैं बहुत से घर जाने के बाद इसलिए मसल की रिकवरी करने करने करनी है जो है रिलाक्स करना बहुत जरूरी है एक चीज़ घंटा आप सो सकते हैं बर्काउट के बाद में अपने अराम से और अगर सोते भी नहीं तो आप अराम से लेड़ जाएं बोडी को रिलाक्स करने इसका बड़ाइमपोटेंस है इस्की होता है हमारी मसल का रिकवरी होती है थाकि हम जो फोनी नेक्स रिक शुरू करते है अब धूर। तहब ही मसला गरोथ करते हैं जब मसलों पूरा रिलके को देखते हैं लुगरौ एच सबूरा जा अर्ग यह वीं सेटग मोजहिक रिलैक्स artky कला। सबादा नेल को चार जाते हैं चार बजे के और में कॉछा टार्टी तक आता है तो उसमें क्या बता है उनकी नींद जोग कम रहे जाती है तो इसलिए जितनी इंपोटेंस उन तीनों की है इन चीजों को अपने गेम के अंदर लेके आएंगे अच्छे तरीके से फोलो करेंगे तो आपको यह जरूरी है जो मैंने चार्ची बताई है यह आज मैंने यह टोपिक इसलिए है कि बहुत सारे बच्चे गांपे ऐसा करते हैं कि उन्हें ना तुबार हो का पता है ना स्टै स्टैचिंग के अक्साइज में आगर बताऊंगा लेकिन यह समझना बढ़ा जरूरी है कि कोई भी थ्रोबर है या कोई बरकाउट करता है उसमें जो है सबसे जाए में रोल होता है इन चार चीज़ों को होता है यह चार चीज़ें को बोलो करका चले इनके साथ अपना बरक करने चार तो परकाउट कर दो भी यह बिना बार्वट के बिना इस्टैचिंग के साम को भी साम को भी अगर आप फ्रोब लगाते हैं तो इस से पहले यह आको पर अब करना जरूरी है फ्रोब्लागाने के बाद आप स्टैचिंग करने अपनी फोड़ी है अप उसके लिए जो है ग्राउंड में फोर्टे लेटे स्ट्रेशिंग करने के बाद फिर घर जाकर आप प्रोफर अराम करें अपना डाइट वैड जोले नी उले वो प्रोफर तरीके सा अराम करें तो यह यह सेडूल आपको बनाना पड़ेगा आप अच्छे थ्रोफर बनना चाहते हैं आप यह यह चाहते हैं हमारा गोल आपेड़े हमारा गे बढ़े तो आपको इन चीजों को फोलो करने और फिलो कि था खट यह हर अफ रचिक हैं